हेलो नमस्कार दोस्तों, आज का हमारा टॉपिक है cmd का यूज करते हुए आप अपने फाइल या फोल्डर को कैसे एन्क्रिप्ट या डिक्रिप्ट कर सकते हैं वो देखेंगे। और प्लीज़ गाइस, यदि आप लोग अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। चलिए शुरू करते हैं। हर एक किसी का अपना पर्सनल डाटा होता है। यदि आप उस डाटा को सिक्योर करना चाहते हैं, आप चाहते हैं कि आपके अलावा वो डाटा कोई भी देख ना सके। मान लीजिए किसी ने गलती से वो डाटा आपका कॉपी कर लिया किसी पेन ड्राइव के अंदर और किसी और सिस्टम में जाकर उसको ट्राई करेगा ओपन करने के लिए तो वो ओपन नहीं होगा। यदि आप इसको सिक्योर करना चाहते हैं तो मैं आपको तरीका बताऊंगा कैसे आप सिक्योर कर सकते हैं, आपके अलावा कोई भी नहीं देख सकता है। एग्जाम्पल के लिए मैं आपको अपने केस में दिखाता हूँ। मेरे केस में एक फोल्डर बना रखा हूँ, इस फोल्डर को आपको सिक्योर करके दिखाता हूँ। इसको मैं ओपन करके दिखाता हूँ। ओपन होने के बाद यहाँ पे आप देख रहे हैं, यहाँ पे मैंने दो फाइल डाल दिया है, एक इमेज फाइल है, एक वीडियो फाइल है। इसको मैं आपको सिक्योर करके दिखाऊंगा। आप भी अपने केस में जिसको भी सिक्योर करना चाहते हैं इस तरह से ओपन कर लीजिएगा। इसके बाद आपको क्या करना है, यहाँ पे क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपको टाइप कर देना है cmd और इंटर कर देना है। इंटर करते ही यहाँ पे इस तरह से विंडो ओपन हो जाएगा। अब आपको यहाँ पे इस तरह से टाइप कर देना है, इसके बाद स्पेस देना है, इसके बाद ये डाल दीजिएगा। इस तरह से आपको स्लैश कर देना है। ई का मतलब हुआ इनक्रिप्ट। इस तरह से आप इसको टाइप कर लीजिएगा सेम टू सेम। इसके बाद आपको क्या करना है, इंटर प्रेस कर देना है। इंटर प्रेस करते हैं यहाँ पे आपको दिख जाएगा, आप देख रहे हैं दोनों फाइल के आगे ओके लिखा हुआ आ गया, इसका मतलब ये इनक्रिप्ट हो चुका है। चलिए अब हम इसको यहाँ से क्लोज कर देते हैं। अब आप यहाँ पे देखेंगे तो यहाँ पे आपको दिख जाएगा, आप देख रहे हैं ये दोनों लॉक हो चुका है। चलिए अभी मैं इसको यहाँ से क्लोज कर देता हूँ। अब मैं इस फोल्डर को किसी पेन ड्राइव के अंदर कॉपी करके दूसरे सिस्टम में डाल के ओपन करके दिखाता हूँ। चलिए मैं पेन ड्राइव कनेक्ट कर लेता हूँ। मेरे केस में पेन ड्राइव कनेक्ट कर लिया है। कनेक्ट करने के बाद यहाँ पे मैं इसको कॉपी कर देता हूँ। आप देख रहे हैं मेरे केस में इस पेन ड्राइव के अंदर कॉपी हो चुका है। चलिए अभी मैं इसको दूसरे सिस्टम में कनेक्ट करके आपको दिखाता हूँ।
आप देख रहे हैं मैं दूसरा सिस्टम AnyDesk पे कनेक्ट कर लिया हूँ, उसके अंदर पेन ड्राइव भी कनेक्ट कर चुका हूँ। अभी मैं उस पेन ड्राइव को ओपन कर लेता हूँ। यहाँ पे आप देख रहे हैं यहाँ पे ये डाटा था, इसको मैं यहाँ से कॉपी करके यहाँ पे पेस्ट करता हूँ। तो आप देख रहे हैं ये कॉपी नहीं हो रहा है। चलिए मैं इसको बड़ा करके भी दिखा देता हूँ। यहाँ पे आप देख रहे हैं ये कॉपी नहीं हो रहा है, यानी ये दूसरे सिस्टम में कॉपी भी नहीं होगा, कोई आपका डाटा कॉपी भी नहीं कर सकता है। मैं यहाँ पे ट्राई करने की कोशिश करता हूँ। देख रहे हैं ट्राई अगेन पे क्लिक कर रहा हूँ, ये कॉपी नहीं हो पा रहा है। चलिए अभी मैं इसको कैंसिल कर देता हूँ। आप देख रहे हैं डेस्कटॉप पे तो एक फोल्डर कॉपी हो गया, लेकिन इसके अंदर कोई भी डाटा नहीं है। इस तरह से आपका डाटा कोई कॉपी भी नहीं कर सकता है, गलती से किसी ने कॉपी करके ले गया तो। अब मान लीजिए इसको मैं क्लोज कर देता हूँ, डायरेक्ट पेन ड्राइव से भी ओपन करके देखता हूँ ये ओपन होता है या नहीं। इसके लिए मैं यहाँ पे डबल क्लिक करता हूँ। अब मैं इसके ऊपर डबल क्लिक करके देखता हूँ ये ओपन होता है या नहीं। आप देखना है यहाँ पे क्लिक कर रहा हूँ, ये यहाँ पे ओपन भी नहीं हो रहा है, ये प्ले भी नहीं हो पा रहा है। यहाँ से मैं इमेज भी ओपन करके देखता हूँ, ये इमेज भी नहीं ओपन हो पा रहा है, यानी ये प्रॉपर सिक्योर है, कोई भी आपका डाटा ओपन नहीं कर सकता है, ना कॉपी कर सकता है। इस तरह से ये सिक्योर हो गया। आप देख रहे हैं आपके सामने मैं प्रैक्टिकली करके दिखाया हूँ। इस तरह से आप भी अपने डाटा को सिक्योर कर सकते हैं। अभी मैं चलिए यहाँ पे इसको क्लोज कर देता हूँ। यहाँ पे ओपन करके देखते हैं ये ओपन होता है या नहीं। इसके ऊपर डबल क्लिक कीजिएगा तो यहाँ पे आप देख रहे हैं ये ओपन हो रहा है। ऐसे ही मैं वीडियो फाइल को भी ओपन करके देखता हूँ, यहाँ पे ये भी ओपन हो रहा है, दोनों चल रहे हैं। यहाँ पे चलेगा, अब मान लीजिए आपने इस सिस्टम में एक यूजर से ज़्यादा यूजर क्रिएट कर लिया होगा, तो क्या होगा, आपका जो यूजर में एन्क्रिप्ट किया है उसी यूजर में चलेगा, दूसरे यूजर से कोई लॉगिन करेगा तो उस केस में भी आपके सिस्टम में भी नहीं चलेगा। तो इस तरह से आप अपना पर्सनल डाटा को सिक्योर कर सकते हैं। यदि आप इसको डिक्रिप्ट करना चाहते हैं तो इसके लिए आपको क्या करना है, यहाँ पे क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपको cmd टाइप कर देना है। इसके बाद आपको इंटर कर देना है। इंटर करते हैं इस तरह से विंडो ओपन हो जाएगा। यहाँ पे आपको टाइप कर देना है, इस तरह से टाइप कर दीजिएगा। इसके बाद स्पेस देना है, इसके बाद बैक स्लैश डालना है और डी डाल देना है। डी का मतलब डिक्रिप्ट हो गया। इसके बाद आपको इंटर कर देना है। सेम टू सेम डालिएगा, जैसा मैंने टाइप किया वैसा ही टाइप कीजिएगा। इसके बाद आपको इंटर प्रेस कर देना है। प्रेस करते हैं यहाँ पे आपको दोनों फाइल के आगे ओके लिखा हुआ आ जाएगा। इसका मतलब ये डिक्रिप्ट हो चुका है। अब हम इसको क्लोज कर देते हैं। क्लोज करने के बाद आप यहाँ पे देखेंगे तो यहाँ पे डिक्रिप्ट हो जाएगा। यहाँ पे अभी कोई लॉक नहीं है। अब ये फाइल को भी कॉपी करके कहीं भी चला सकता है, देख सकते हैं। इस तरह से आप अपना पर्सनल डाटा सिक्योर कर लीजिएगा। ये आपके लाइफ में बहुत काम आएगा। आई होप आप लोगों को ये हेल्पफुल होगा।
कमेंट करके जरूर बताइए आपको हेल्प हुआ या नहीं। यही आज का हमारा टॉपिक था। और प्लीज़ गाइस चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें। Thank you.